हाँ जी, गुड मॉर्निंग दोस्तों। दोस्तों मैं Karamjit Bawa आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज वीडियो बनाने का पर्पज़ ये है, आज के आपके सामने आने का पर्पज़ ये है, मैं ना आज 13 जनवरी 2022 है, ये क्वेश्चन चल रहे थे तकरीबन एक साल पहले से, जनवरी 2021 से मेरे मन में क्वेश्चन था जब मैंने winfinith छोड़ी थी। दोस्तों आज मैं उसकी बात करने आया हूँ आपके सामने। जब मैंने winfinith छोड़ी थी, मेरे मन में उस टाइम बहुत ज़्यादा क्वेश्चन थे, बहुत ज़्यादा मन में मतलब कंफ्यूजन थी कि मैं आज winfinith छोड़ रहा हूँ, कहीं गलती तो नहीं कर रहा, क्योंकि उस टाइम मेरे साथ बहुत ज़्यादा मतलब दो तीन ऐसी ऐसी बातें हो गई जो एक नेटवर्कर को अच्छी तरह काम करने नहीं देती। वो मैंने पिछली एक वीडियो बनाई हुई है, उसमें आपके साथ मैंने डिस्कस किया हुआ है वो बातें। एक बार फिर मैं शॉर्ट में वो डिस्कस करता हूँ। अभी मुझे अगर जनवरी 2021 की बात करूँ, अभी सिर्फ मुझे सात महीने हुए थे winfinith ज्वाइन हुए हुए और कंपनी को चलते हुए भी सात महीने हुए थे। अगर आप इतनी जल्दी कंपनी छोड़ रहे हो तो ज़रूर कोई बड़े इशू होंगे, क्योंकि ये हमारी फ्यूचर की बात होती है, हमारी लाइफ की बात होती है, इतनी जल्दी कोई भी नहीं छोड़ना चाहता। पर अगर पिछले सात महीनों में जो winfinith कर रही थी या जो winfinith ने व्यवहार मेरे साथ और मेरी टीम या और लोगों के साथ कर रही थी, तो मैं अकेला छोड़ने वाला नहीं था। बहुत उससे पहले भी छोड़ चुके थे, कोई तीन महीने के अंदर, कोई चार महीने के अंदर, कोई पाँच महीने के अंदर। दोस्तों अगर मैं शॉर्ट में बातें करूं वो क्या-क्या थी, क्योंकि ऑलरेडी मैंने उसकी वीडियो बना रखी है, आप वो देख सक मेरे यूट्यूब चैनल पे देख सकते हो। दोस्तों सबसे पहले तो वहाँ सुन सुनने में बहुत आ रहा था कि अगर कोई बंदा बाद में आ रहा है तो उसको ऊपर आईडी मिल रही थी, आईडी नाम चेंज हो रहे थे। तो जब हम बात कर रहे थे तो हमें तो ये मना किया जा रहा था, पर ये हो रहा था, ठीक है, क्योंकि आ, मेरे सुनने में आया है काफ़ी लोगों ने उस वक्त करवाया, ठीक है। दूसरा दोस्तों, वहाँ ज्वाइन पर्सन को अगर कोई पर्सन कॉल कर दे, मेरी टीम में ये हुआ है, मेरी टीम में दो ऐसे पर्सन थे, एक अमृतसर से था, एक सिरसे था। उन दोनों ने कंपनी को कॉल की, अमृतसर वाले को तो मंजूनाथ जी खुद मिलने आए और मैंने और उसने पहले बता दिया कि मैं करमजीत जी के साथ ज्वाइन हूँ और मैं उनके साथ काम नहीं कर रहा, तो उनको उठा के कहीं और ज्वाइन करा दिया। दोस्तों ये उस वक्त मेरे साथ बात हुई थी।
तो ऑलरेडी मैंने उसकी मेल डाली और उल्टा उन्होंने मुझे ही समझाने लग गए कि करमजीत जी कोई बात नहीं, ये लीडर नहीं हमने खोना, आपको कोई और लीडर हम दे देंगे, चलो कोई बात नहीं। उसके बाद दोस्तों सबसे ज़्यादा हमें प्रॉब्लम क्या आ रही थी कि ओके, क्योंकि ये डुप्लीकेट प्लान है ओके का, ओके ऑलरेडी गिर रही थी कंपनी, ओके का हाल आपको पता है डे बाय डे जा रहा था, छोड़ रहे थे। तो मन में ये भी टेंशन थी कि हम जिस प्लान को चल रहे हैं, हम जिस रास्ते चल रहे हैं, उस रास्ते में आगे गड्ढे ही हैं, मतलब ख़त्म ही होगा। तो दोस्तों उस वक्त ये मतलब मन में क्वेश्चन थे, तो कंफ्यूजन के डर में हमने मैंने वो कंपनी छोड़ी और मेरी टीम ने वो छोड़ी। तो उसके बाद तीन चार महीने हम घर रहे। तीन चार महीने घर रहने के बाद मैंने फिर दोबारा जून 2021 में वेस्टी स्टार्ट की। आज का मेन मोटिव मेरा क्या है कि पिछले एक साल में वो जो मेरे क्वेश्चन थे, मेरे मन में जो कंफ्यूजन थी, उसको क्लियर करने का है कि एक साल के अंदर winfinith का जो मैंने डिसीजन लिया था छोड़ने का, वो सही था कि नहीं था। दोस्तों आज मैं 2000 को मतलब परसेंट कॉन्फिडेंस से कह रहा हूँ कि बहुत अच्छा डिसीजन था, मैंने टाइमली छोड़ दी। क्योंकि उसके बाद देखो कितने बंदों ने सेम जो मैंने बोला वही वीडियो बना बना सेम छोड़ी। जो मैंने क्वेश्चन किए, जो मैंने जो मुझे प्रॉब्लम आ रही थी, उन सबको वही प्रॉब्लम आ रही थी दोस्तों। तो अगर मैं अब वेस्टिज की बात करूं तो दोस्तों पिछले सात महीनों में अब मेरी जो कमाई हो चुकी है पाँच लाख प्लस हो चुकी है दोस्तों। और इस महीने जो मुझे दिसंबर का पे आउट आया है, दस जनवरी को जो मेरे अकाउंट में आया है, वो एक लाख ग्यारह हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपये आया दोस्तों। यानी कि मैं ये इसलिए बता रहा हूँ कि वहाँ भी winfinith में भी काफ़ी अच्छे अच्छे बड़े बड़े पे आउट लिए, और यहाँ भी मैं दोबारे अपनी कहानी मसा भगवान की कृपा से, अपने पेरेंट्स की आशीर्वाद से, मेरे भाई बहन का प्यार से, मेरी टीम के स्ट्रगल से मैं दोबारे उस पे आउट पे पहुंच गया। अगर अगर मैं बात करूं जो मेरा winfinith का डिसीजन था, जिसको मैं आज कह रहा हूं बहुत बड़ी मेरी गलती थी winfinith ज्वाइन करने की, और मैं नहीं कह रहा, बहुत ऐसे बंदे जो winfinith ज्वाइन करने गए थे, जिन्होंने किया वहाँ दो महीने तीन महीने चार महीने काम किया, वो सब ये बात मान रहे हैं। और तकरीबन काफ़ी लोग, तकरीबन बहुत ज़्यादा, मैं आधे से ज़्यादा ही बोलूँगा, छोड़ चुके हैं। और आप देख सकते हो कितने लोग छोड़ रहे हैं। क्यों? क्योंकि जो winfinith का प्लान है वो ओके की कॉपी है। ओके का प्लान आपको पता है पिट ही चुका है, और ओके ने अभी पांचवी अपनी सालगिरह मनाई है, पाँच साल कंप्लीट किए हैं और छः महीने पहले, सात महीने पहले ओके ने अपना प्लान चेंज कर दिया, यानी चार सवा चार साल भी वो प्लान चला नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो वो प्लान पिट गया, उन्होंने मल्टी लेग में आ गए हैं, तो ये प्लान उसकी कॉपी है, ये कैसे चलेगा, ठीक है जी। इसलिए जो मेरा डिसीजन था बहुत अच्छा रहा, सही रहा और मैं बहुत जल्दी, पहले तो मैं सोच रहा था बहुत जल्दी मैं छोड़ रहा हूँ, अब मैं सोच रहा हूँ मैंने बहुत जल्दी छोड़ दी, बहुत अच्छी बात है। क्योंकि आज की वीडियो का आपके सामने आने का एक और पर्पज़ है। तीन चार दिन पहले मेरी एक बात हुई किसी पर्सन से, एक से नहीं तीन चार बंदों से बात हुई जो अभी धक्के से winfinith में फंसे हुए थे और फंसे हुए हैं। उनमें से एक बंदा है जो क्राउन डायरेक्टर था, जो पंजाब का ही है और लुधियाना से ही है। वो बंदा वेस्टिज में क्राउन डायरेक्टर था और जो उसका चेक हम देखते थे, हम उसकी उदाहरण देते होते थे, सवा लाख से डेढ़ लाख से ऊपर उसका पेआउट था दोस्तों। जब भी मैं प्लान करता था वेस्टिज का, जब मैं वेस्टिज में था वो भी था, मैं अपनी टीम को उनसे मिलवाता था कि भाई देखो ये हमारे ये फलाना सिंह जी हैं, ये क्राउन डायरेक्टर है, इनका सवा लाख डेढ़ लाख पे आउट है और ये वेस्टिज कर रहे हैं। और दोस्तों तीन चार दिन पहले उससे बात हुई, वो बंदा पिछले डेढ़ साल जब से winfinith में ज्वाइन हुआ उसका पे आउट कभी भी पच्चीस हज़ार से ऊपर नहीं आया दोस्तों। क्यों? अब एक चीज़ देखो, मैं वेस्टिज में काम कर रहा हूँ, मुझे पूरा विश्वास है कि मेरे प्रोडक्ट, मेरा प्लान, मेरी प्रोफाइल सॉलिड है। वहाँ क्या होता था, जब भी हम काम कर रहे थे हमें पता नहीं लगता था कब अपडेशन के नाम पे वो प्लान। पहले चार महीनों में winfinith ने कम से कम दो से तीन बार, चार से पाँच महीनों में दो से तीन बार अपडेशन के नाम पे प्लान में तब्दीली की और पॉइंट वैल्यू पूरी गिर रही थी दोस्तों, पॉइंट वैल्यू पूरी गिर रही थी दोस्तों। जब आप जितने मर्जी बड़े लीडर हो, जितने मर्जी बड़े लीडर हो दोस्तों, अगर आप हंड्रेड परसेंट फ्री होके, फ्री माइंड के साथ बिजनेस नहीं करने निकलते तो आपका बिजनेस नहीं निकलेगा। अगर आपके ऊपर कोई वर्डलिंग है, अगर आपके ऊपर कोई टेंशन है, अगर आपके ऊपर कोई प्रेशर है और आपको पता नहीं, आप फील्ड में जा रहे हो, बिजनेस कर रहे हो और आपको पता नहीं पीछे बैक एंड पे आपकी कंपनी आपसे आने से पहले बीवी कम कर दे। ये हुआ था हमारे साथ दोस्तों, पहले चार पाँच महीने में हुआ, अब भी हो रहा है। कभी तो कंपनी पचास परसेंट बीवी कर देती है, कभी तीस पच्चीस परसेंट बीवी कर देती है, कभी चालीस परसेंट कर देती है। पिछले डेढ़ महीनों में, पिछले डेढ़ साल में सॉरी, जब से कंपनी स्टार्ट हुई है, तीन से चार पाँच बार ये हो चुका है दोस्तों।
और कंपनी अपने एक्सपेरिमेंट कर रही है और जिसकी वजह से हम पिस रहे थे और जिसकी वजह से मेरी उनसे बात हुई है वो पिस रहे थे और इसकी वजह से उनका पे आउट कभी बड़ा नहीं हुआ दोस्तों। ऐसे वो एक नहीं है, बहुत हैं, काफ़ी से बात होती है फ़ोन पे। अब वो जैसे मैं सामने आ रहा हूँ या काफ़ी लोग सामने आए, वो उतने नहीं जिंदा दिल हैं या नहीं अपने मतलब है वो सामने आना चाहते, वो अलग विषय है दोस्तों। अब मैं बात कर रहा हूँ ये प्लान, जब भी हम कोई कंपनी स्टार्ट करते हैं दोस्तों, जब भी हम कोई बिजनेस स्टार्ट करने लगते हैं तो हमें बताया जाता है कि कंपनी की प्रोफाइल देखो, कंपनी का बिजनेस प्लान देखो, कंपनी के प्रोडक्ट देखो, कंपनी का रेट देखो, प्राइस देखो। दोस्तों ये चीज़ें हमें बताई जाती हैं। और winfinith हम देख के गए थे एक मंजूनाथ जी को, बहुत अच्छे लीडर हैं, वैसे वो एमडी हैं और दो उनके पार्टनर हैं, तो वो अलग विषय है दोस्तों। प्रोफाइल चलो नई कंपनी है कोई बात नहीं, हर कोई पहले दिन नया ही होता है, ये सोच के हम गए थे। पर बात करूं प्लान की, जब प्लान मुझे मालूम है ये पिटा हुआ प्लान है, तो जब मुझे ये दिमाग में आए ये प्लान पिट रहा है, ये पिटेगा, तो सारी कैलकुलेशनें करके देखी, उसी वक्त मैंने क्विट की। तो जो लोगों ने क्विट नहीं किया वो आज उनका बुरा हाल है दोस्तों। सारे नहीं मैं बोलूँगा, कुछ लोग जो मेरे फ्रेंड सर्कल है जिनसे मेरी बात हो रही है। प्रोडक्ट की तो क्या बात करूं, प्रोडक्ट तो अच्छे भी है नहीं भी अच्छे, हम उनकी बात नहीं कर रहे। और उसके बाद ट्रेनिंग सिस्टम, आप देखो यूट्यूब भरी पड़ी है, जिन लोगों ने मेरी तरह छोड़ा, मुझे भी बहुत ट्रेनिंग की प्रॉब्लम थी, उनके पास भी ट्रेनिंग की बड़ी प्रॉब्लम थी। इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करूंगा दोस्तों, पहले अगर छः महीने की बात करूं, पंजाब में पांच स्टोर खुल गए थे। अमृतसर स्टोर था, खरड़ स्टोर था, लुधियाना स्टोर था, जीरकपुर स्टोर था, चंडीगढ़ में स्टोर था। तो दोस्तों आज उनमें से कोई नहीं चल रहा, सब बंद हो चुके हैं। आज उनमें से कोई नहीं चल रहा। और मुझे नहीं ध्यान आज पंजाब में कोई स्टोर है भी, वो सारे स्टोर बंद हो चुके हैं। मैं मानूं शायद मैं गलत हूं, मैं मान लेता हूं मैं गलत था, मैंने इसलिए छोड़ दिया। पर वो स्टोर वाले पांच स्टोर बंद हो चुके हैं, हरियाणा के स्टोर बंद हो काफ़ी हो चुके हैं, राजस्थान के जिनसे मेरी दो तीन से बात हुई है वो बंद हो चुके हैं। यानी मेरा कहने का पर्पज़ कोई एक बंदा गलत हो सकता, सभी नहीं है दोस्तों। अब हम प्लान की बात करें दोस्तों, टू लेग प्लान बताया जाता है, आसान प्लान बताया जाता है। हमारे एक आजकल है लीडर जी राहुल मुकरानी जी, जिनका इस महीने अपना उन्होंने पे आउट बताया ग्यारह लाख रुपया दोस्तों। बहुत अच्छी बात है, पाँच छः महीनों में ग्यारह लाख पे पे आउट पे पहुंच गए। सलाम करते हैं क्योंकि वो तो लीडर हैं, वो तो एक बहुत अच्छे बुलारा हैं। पर दोस्तों क्या उनकी टीम में, क्या उनकी टीम में ग्यारह लाख किसी को आ रहा है? क्या उनकी टीम में ऐसे हैं कि उनकी टीम में पांच बंदे, छः बंदे, दस बंदे ऐसे हों जिनको उन, उसका फिफ्टी परसेंट ही आ रहा हो? दोस्तों ये टू लेग में कभी होगा ही नहीं। अगर आपका जो पे आउट है आपका फिफ्टी परसेंट पांच बंदे छः बंदे हो ही नहीं सकते आपकी टीम में फिफ्टी परसेंट वाले। दोस्तों ये चीज़ अब राहुल जी तो पूरा शोर मचा रहे हैं, मेरा पे आउट मेरा पे आउट। अगर मैं बात करूं, जब हम winfinith में थे, हमने ऑटो शंकर जी का पे आउट देखा है बारह तेरह लाख का, हम हमने नरसिम्हा जी का पे आउट देखा है बारह तेरह लाख का, हमने मस्तान जी का पे आउट देखा है आठ लाख नौ लाख का। तो दोस्तों उस वक्त इन बंदों के इतने पे आउट थे। मैं काफ़ी लोगों से पूछता हूँ winfinith वालों से, अब उनके पेट की पे आउट क्यों नहीं दिखाए जाते दोस्तों? क्या उनके पे आउट कम हो चुके हैं? अब सिर्फ राहुल मुकरानी जी का ही पे आउट क्यों दिखाया जा रहा है? डेढ़ साल में उनका, अगर राहुल मुकरानी जी का ग्यारह लाख हो चुका है तो उनका तो बीस पच्चीस लाख हो चुके होंगे। जो बंदा, जो डिस्ट्रीब्यूटर, जो लीडर आज से साल पहले बारह तेरह लाख रुपया पे आउट दिखा रहा था, आज उनका पे आउट तो पच्चीस तीस लाख होना चाहिए। पहले चार महीनों में हुआ, उनका पे आउट की कोई नामो निशान नहीं है दोस्तों, कोई दिखाया ही नहीं जा रहा, सिर्फ राहुल मकरानी जो की गया। अब इसमें देखो दो चीजें हो सकती है, जहां तो राहुल मकरानी जी को सबसे ऊपर आईडी दे दी, जो मैं पहले ही बोल रहा हूं, या तो ऊपर आईडी दे दी, जहां क्या हुआ, जहां क्या हुआ, उनके पे आउट नहीं बन रहे, राहुल जी के बनवाए जा रहे हैं। जहां वो इतने एक्सपर्ट नहीं है, अब राहुल जी बहुत ज्यादा एक्सपर्ट हैं। अब हो तो कुछ भी सकता है, भगवान जाने क्या है, हम तो एक अंदाजा ही लगा सकते हैं दोस्तों। अब मैं प्लान की बात करूं दोस्तों, एक बहुत जो मुझे समझ आया तथ्य, अगर मैं पचास हज़ार पचास हज़ार बीबी की मैचिंग करूं, अगर दोनों लाइनों में मैं करूं तकरीबन तीन लाख की सेल बनती है दोस्तों, पचास हज़ार पचास हज़ार की मैचिंग में। और जो मेरा चेक बनेगा, अगर सारी इनकमें आ रही हैं, अगर सारी इनकमें आ रही हैं, बंद करी। अगर दोस्तों अगर दोस्तों मैं प्लान की बात करूं, आप देखो टू लेग में प्लान में हम इनकी इनकम की बात करें, जो पहली इनकम है जिसको हम बोलते हैं बिजनेस बिल्ड बोनस, वो 500 500 की मैचिंग पे है। जो उसकी पॉइंट वैल्यू अभी वो बीस रुपए के करीब आजू बाजू आ रही है, नियर अबाउट आ रही है। अब जैसे ही मैं पच्चीस सौ की मैचिंग करूंगा, जैसे मैं टीम बिल्ड बोनस अचीव करूंगा, वो पहली इनकम तो मुझे आनी नहीं। और टीम बिल्ड बोनस जो मुझे बताया गया था, जो हमें पहले बताया जा रहा था, जहाँ जो winfinith वाले डिस्ट्रीब्यूटर बता रहे हैं वो तीन सौ रुपया रेट बता रहे थे, आज उसकी पॉइंट वैल्यू क्या है? दो सौ बीस, बाईस, पच्चीस, दो सौ पच्चीस, दो सौ बीस इतनी आ रही है। और एक चीज़ और बड़ी मज़े की बात है दोस्तों, पहले महीने जब हम winfinith की थी, जुलाई 2000 मैं बात कर रहा हूँ बीस इक्कीस की, जब winfinith स्टार्ट हुई तो साढ़े नौ करोड़ की सेल की हमें बताया गया था, इतनी सेल हुई है। उसके बाद अगस्त की जो 2021 की बात थी, उसकी सेल हमें बताई गई थी ये तकरीबन तकरीबन बारह करोड़। उसके बाद तेरह चौदह, तेरह साढ़े तेरह करोड़ अगले मंथ की थी। उसके बाद पंद्रह साढ़े पंद्रह करोड़, चौदह साढ़े चौदह करोड़ की सेल थी। अगर इसको टोटल कैलकुलेशन कर लूँ मैं, पैंतालीस करोड़ के करीब बन रही है दोस्तों। यानी पहले चार महीनों में कंपनी ने पैंतालीस करोड़ की सेल की थी। उसके बाद और पूरे साल के अंदर कंपनी ने अगले आठ महीनों में क्या किया, तकरीबन सौ करोड़ से ज़्यादा की सेल। तो आप सोच के देखो, अगले आठ महीनों में पचपंजा से साठ करोड़ की सेल हुई और पहले चार महीनों में पैंतालीस करोड़ से, यानी कि अगले चार महीनों में कम डाउन, आठ महीनों में कम ही कम हुआ, काम कम हुआ, काम डाउन हुआ। और अभी जो बताई जा रही है सेल कंफर्म नहीं है, जो मुझे बताया जा रहा है, कहता है छः सात करोड़ की एवरेज मंथ की हो रही है सेल। तो ये चीज़ सोच के देखो, सात आठ होगी। ये चीज़ सोच के देखो, जो एक लीडर को देख के हम जाते हैं उसमें पहले तो एकदम काम बढ़ता है, और बिजनेस प्लान में बार बार बीवी चेंज करने से कंपनी की सेल पे फर्क पड़ा है। अब कंपनी की सेल करोड़ दो करोड़ ऊपर नीचे हो जाए कोई इशू नहीं है, पर वो लीडर की इनकम अपडेशन के नाम पे जो चेंज हो रही है वो कंफ्यूज हो रहा है। अब मैं बात कर रहा था पॉइंट वैल्यू पे।
दोस्तों इन्फिनिटी बोनस पचास हज़ार पचास हज़ार की मैचिंग पे अगर आप पचास हज़ार पचास हज़ार मैचिंग कर रहे हो और छः महीने लगातार आपने कर ली तो आपको कार फंड, हाउस फंड, सारे फंड आने लग जाएंगे, बशर्ते अगर ट्रैवल फंड तब आएगा जब आपको एक लाख की मैचिंग होगी। अब मैं एक लाख की मैचिंग छोड़ दूं, पचास हज़ार की मैचिंग पे सोलह सत्रह हज़ार पंद्रह सोलह हज़ार पे आउट बनता है दोस्तों। काम कितना दिया? तीन लाख का, ढाई से तीन लाख का काम दिया हमने, और आया क्या? पंद्रह सोलह हज़ार। ठीक है। उसके बाद मेन मजे की बात सुनो, अगर आपने साठ हज़ार बीवी की मैचिंग की, क्या आपको इन्फिनिटी बोनस आएगा? साठ अगले दस हज़ार का नहीं आएगा, सिर्फ पचास हज़ार बीवी का आएगा दोस्तों। क्या आपको कार फंड आएगा अगले दस हज़ार बीवी का? नहीं आएगा दोस्तों, सिर्फ किसका आएगा? पचास हज़ार का। क्या आपको हाउस फंड आएगा? नहीं आएगा दोस्तों। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि वो है या तो पचास हज़ार पे आएगा या लाख की मैचिंग पे आएगा। आपने सत्तर हज़ार की मैचिंग कर दी तो आपको उतना ही कार फंड आएगा जितना आ रहा है, जितना पचास हज़ार पे आ रहा है। अस्सी हज़ार करोगे, अस्सी हज़ार को मंथ क्लोज करोगे तो उतना ही आएगा, सिर्फ एक बढ़ जाएगा जिसको हम बिजनेस बिल्ड बोनस कहते हैं, उसके ऊपर भी कैपिंग। यानी अगर बात करें हम, अगर मैं हूं और मैं कहता हूं कि मेरी नब्बे हज़ार की मैचिंग हो गई तो दस हज़ार बीवी यानी पच्चीस तीस हज़ार की मुझे बल्क वाइन करनी पड़ेगी इनकम बढ़ाने के लिए दोस्तों, बल्क वाइन करनी पड़ेगी। नहीं तो मुझे अगर मेरी नब्बे से पचासी हज़ार की बीवी की मैचिंग हो रही है, जहाँ तो मेरा तीस पैंतीस हज़ार बीवी वेस्ट जाएगा। अगर यही हम वेस्टीज में हों और मैं डायरेक्टर कर रहा हूँ, मैं डायरेक्टर कर रहा हूँ और मेरे को क्या आ रहा है, दो हज़ार एक पीवी कर रहा हूँ साठ हज़ार की सेल का, तो मुझे सात से आठ हज़ार आ रहा है। अगर मैंने बाईस सौ पीवी कर लिए तो वो दो सौ पीवी का मुझे बोनस बढ़ के आएगा दोस्तों, डायरेक्टर बोनस बढ़ेगा मेरा, परफॉर्मेंस बोनस बढ़ेगा मेरा। ये नहीं है कि आपको दो हज़ार का ही आएगा, ऊपर का आपका जा तो चार हज़ार करो। आजकल स्कीम चल रही है छब्बीस सौ बिजनेस पीवी कर रहे हो तो एक और साइड इनकम हो जाएगी। अच्छा, छब्बीस सौ के बाद मैं तीन हज़ार पीवी करूं, लाख रुपए नब्बे हज़ार की सेल करूं, तो मेरा चेक आराम से बारह से पंद्रह हज़ार आ रहा है दोस्तों।
अब मैंने तीन हज़ार की बजाय तैंतीस सौ पीवी कर दिए। अब तीन हज़ार करने जाएंगे, जरूरी थोड़ी है तीन हज़ार ही होगा, इकतीस सौ भी होंगे, बत्तीस सौ भी होंगे, तैंतीस सौ भी होंगे। अब कंपनी ये थोड़ी कहेगी भाई हमने तो छब्बीस सौ रखे हो या पाँच सौ ऊपर तूने रख दिए तो हम देंगे कुछ नहीं। यही कर रही है winfinith, दे कुछ नहीं रही। हमें क्या दे रही है? सिर्फ इन्फिनिटी बोनस पचास हज़ार की मैचिंग पे, हाउस फंड पचास हज़ार की मैचिंग पे, कार फंड पचास हज़ार मैचिंग। हाँ, ट्रैवल फंड लेना है तो एक लाख की मैचिंग करो, ट्रैवल फंड आएगा। इस महीने एक लाख आ गया, अगले महीने फिर मैं पचास रुपये का नहीं हुआ। दोस्तों बस यही आपसे बात करनी चाह रहा था। जो पर्सन winfinith में जाने की सोच रहा है, जो पर्सन winfinith में जाने की सोच रहा है, वो किसी भी लीडर के साथ जा रहा है, पहले उस लीडर से ये बात कंफर्म करो कि सर आपका जो पे आउट है, आपकी टीम में फिफ्टी परसेंट आपके पे आउट के कितने पर्सन हैं। अब मेरे से बात भी होगी भी आपका एक लाख ग्यारह हज़ार पे आउट है आपकी फिफ्टी परसेंट पे। सर आज बीस हज़ार से लेके अस्सी नब्बे हज़ार वाले मेरी टीम में अगर मैं टोटल कैलकुलेशन करूं पंद्रह बंदे से ऊपर हो चुके हैं, पंद्रह परसेंट से ऊपर हैं। बीस हज़ार से लेके अस्सी, हाईएस्ट अस्सी नब्बे हज़ार भी है और मिनिमम बीस हज़ार, चालीस पैंतालीस हज़ार तीन चार परसेंट है। मेरा कहने का पर्पज़ क्या है, मैं तो कमा रहा हूँ, वो भी कमा रहे हैं, ये नहीं कि हमारा एक ही लीडर कमा रहा है। फिर एक बात और है, अब सब बोलते हैं कि आपको पावर लेग मिलेगी, पावर लेग मिलेगी। अब दो लेग चलानी है, मान लो मैं हूँ, मेरे पास एक एक्स बंदा आया, मैंने ए लाइन में लगा दिया, वाई बंदा आया, मैंने बी लाइन में लगा दिया, नेक्स्ट बंदा आया, मैंने ए की ए लेग में लगा दिया। और दोस्तों क्यों ना मेरी अपलाइन मेरी बी लाइन में भी दूसरा बंदा लगा दे, उसकी तो मैं एक ही लाइन हूँ। बोल के देखो किसी को, कोई अपलाइन नहीं सुनेगी। दो लेग ही चलानी है तो मैं नीचे वालों के दोनों दो, में दो दो लगा दूं तो वो भी नीचे दो दो लगा देगा, कितना आसान काम हो जाएगा, सब लोग बड़ा पैसा कमाएंगे। पर जितना आसान दिखाया जाता है टू लेग उतना आसान नहीं है दोस्तों, सिर्फ बोलने में आसान है। आपने देखा ही है ओके का क्या था, हम एक कदम आगे, बिल्कुल वो एक कदम आगे हैं, अब सब छोड़ गए उनको एक कदम आगे। कौन रह गया, बचा कौन उसमें? सिर्फ दो पर्सन है। फेसबुक पे उनके बड़े नाम रखे जा रहे हैं, चलो हम वो नहीं बोलेंगे, पर्सनली अटैक नहीं करेंगे किसी को। उन लोगों ने बहुत लोगों की लाइफ खराब की है दोस्तों।
ओके वालों ने। सिर्फ आसान बता, आसान बता, आसान बता, बहुत लोगों के चलते हुए घर जिनको बड़ी अच्छी इनकम आ रही थी वो ख़राब कर दी। उसी राह पे winfinith चल रही है। मेरा भी सवा लाख का पे आउट था, मैं भी बहक गया था, मैं भी आसान काम करने जा रहा था, पर शुक्र है भगवान का बड़ी जल्दी वो अकल आ गई, बड़ी जल्दी वो नॉलेज आ गई, बड़ी जल्दी मैं भगवान का शुक्र करता हूँ कि मुझे वो रास्ते से हटा दिया भगवान ने, क्योंकि मेरे ऊपर मेरे भगवान का आशीर्वाद था, मेरे माता पिता का आशीर्वाद था। पर दोस्तों अब मैं थोड़ी सी बात और कर रहा हूँ, ये नहीं कि अजय शर्मा जी के ऊपर नहीं है, सागर सेना जी के ऊपर नहीं था, और कितने बंदे थे जो winfinith में गए थे, ओके में सॉरी गए थे, उनके ऊपर भगवान की कृपा नहीं है। पर दोस्तों उनमें हौसला नहीं था। सागर सेना की बात करें, अजय शर्मा की जी बात करें, अजय शर्मा जी ने आपको पता है फेसबुक पे लाइव होकर सॉरी मांगी थी कि मैं टू लेग के चक्करों में फंस गया था, गलती हो गई। आज वो नेटवर्किंग नहीं कर रहे दोस्तों। उन्होंने फेसबुक पे बोला वेस्टीज वेस्ट एक नंबर की कंपनी है दोस्तों। आज वो नेटवर्किंग से तौबा कर गए। अगर हम भी यही काम करेंगे, अगर हम भी ऐसी आसान कंपनियों में जाएंगे तो सिर्फ हम सागर सेना को जानते नहीं हैं कि वो तौबा करके, ऐसे बहुत से लोग हैं जो आसान में गए थे, टू लेग में गए थे, ओके में गए थे, आसान प्लान में गए थे, वो तौबा कर चुके हैं, वो नेटवर्किंग को तौबा कर चुके, क्योंकि अब उनका कॉन्फिडेंस लेवल जीरो हो चुका है दोस्तों, उनका मनोबल गिर चुका है दोस्तों। क्यों? क्योंकि वह आसान करने गए थे। कितने आसान के चक्कर में कितने लोगों के कैरियर खत्म हो चुके हैं दोस्तों। सागर सेना जी एक, सॉरी अजय शर्मा जी एक जिंदा उदाहरण है, नेटवर्किंग को अलविदा कह चुके हैं दोस्तों। इतने बड़े लीडर थे, हम तो बहुत छोटे छोटे हैं दोस्तों। आसान अगर समझो तो वेस्टीज बिजनेस मल्टी लेग बहुत आसान बिजनेस है दोस्तों। ऐसे ही नहीं पिछले सात महीनों में मैं सवा लाख पे पहुंच गया, ऐसे नहीं पिछले सात महीनों में मैं पाँच लाख से ऊपर इनकम ले गया। बहुत आसान बिजनेस है दोस्तों, बोलने में आसान नहीं है, करने में आसान है दोस्तों। ये टू लेग जो है, जो जनरेशन बोलते हैं, ये सिर्फ ये सिर्फ बोलने को आसान है दोस्तों।
कितने ऐसे नाम ले दूं जो बंदे winfinith में गए थे, चार चार पाँच पाँच महीनों में छोड़ गए। राहुल मकरानी जी की टीम से ही छोड़ने लग गए हैं। मैं कहता हूं वो अपने आप आएंगे, अपने आप सामने आए, हम क्यों नाम लेना उनका किसी का। अपने आप आएंगे दोस्तों, अपने आप आ रहे हैं दोस्तों। अगर आप डिसीजन लेना चाहते हो winfinith ज्वाइन करने का, एक बार जरूर सोच लो दोस्तों। ये जो पैसा है ये आपका नहीं है, आपके परिवार का है। जो अभी आपको किसी भी कंपनी में जितना भी आ रहा है ये आपका नहीं, आपके परिवार का है, आपकी फैमिली का है, आपके बीवी बच्चों का है, आपके माता पिता का है दोस्तों। अगर आपको यहाँ जहाँ भी आप हो कम पैसा आ रहा है तो ज़्यादा मेहनत करके बड़े पैसे पे चले जाओ। मेरी एक लीडर से बात हो रही थी, वेस्टीज के लीडर हैं, वो कहते कि करमजीत जी मुझे 20-22 साल हो गए नेटवर्किंग में, ऐसी बहुत सी चीज़ें देखी हैं मैंने। मैंने स्पीक एशिया देखी है, मैंने स्टॉक गुरु देखी है, ऐसी बहुत कंपनियां देखी हैं जो आके धड़ाधड़ चकाचौंध करते हैं, एक दो साल चलते हैं, उसके बाद लाइफ ख़त्म करके चले जाते हैं, लोगों के ड्रीम ख़त्म करके तोड़ के चले जाते हैं। एक नहीं दो नहीं, कहते मैंने बहुत ऐसे दौर देखे हैं दोस्तों, पर मैं कभी भटका नहीं दोस्तों। और दोस्तों जिनकी मैं बात कर रहा हूँ आज बहुत बड़े लेवल पे हैं वो वेस्टीज में, बहुत बड़े लेवल पे हैं वेस्टीज में। मैं बात कर रहा हूँ हरीश अरोड़ा जी की। दोस्तों मैं थैंक्स करता हूँ, जब मैंने दोबारा वेस्टीज स्टार्ट की तो पवन सर का, हरीश अरोड़ा जी का, प्रदीप उपाध्याय जी का और दलजीत सिंह संदर जी का, जिन्होंने मेरी उंगली पकड़ी और उनकी गाइडलाइन पे मैं काम करना स्टार्ट किया, चला, और जो उन्होंने जैसे जैसे बताया वैसे वैसे काम किया और बड़ी जल्दी खड़ा हो गया। पर दोस्तों मैं फिर वही बात कर रहा हूँ, हर कोई इंसान उसी लेवल पे दोबारा नहीं आ सकता जिस लेवल को वो छोड़ता है। मेरे कर्म अच्छे थे, मुझे अच्छी गाइडलाइन मिल गई, मेरी टीम वाले अच्छे थे, मेरे दोस्त अच्छे थे, मेरे पेरेंट्स अच्छे थे, मेरे पे भगवान की पूरी कृपा थी। मैं वही बात कर रहा हूँ, डिसीजन लेने से पहले बार बार सोचो कि अगर आपके पास जो आप सोच के जा रहे हो नहीं हुआ तब क्या होगा दोस्तों।
और मैं गारंटी करता हूँ, आप जब भी ऐसी टू लेग की कंपनियों में सोच के जा रहे हो कि आपको ये हो जाएगा, आपकी लाइफ सेट हो जाएगी, आपको आसान है काम, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं है। आसान प्लान एक कदम आगे वाले ओके वाले भी मल्टी लेग में आ गए दोस्तों, और तकरीबन तकरीबन आठ नौ महीने हो चुके हैं उनको एक लेग में आए हो। जुलाई में आए थे, तकरीबन सात आठ महीने हो चुके हैं, जुलाई अगस्त में आए थे। तो दोस्तों मैं यही चीज़ कह रहा हूँ, आसान कुछ नहीं है। मेहनत करो जहाँ हो, बढ़ो, बड़ी तरक्की करोगे, बड़ा बढ़ोगे। मैंने आज मेरे मन में ये क्वेश्चन था कि जब मैंने winfinith छोड़ी, कहीं मैंने जल्दी तो नहीं छोड़ी, पर आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ दोस्तों, बहुत कॉन्फिडेंस हूँ कि मैंने गलती नहीं की, मैंने बहुत डिसीजन जल्दी ले लिया। अच्छी बात है, अगर मैं ना लेता तो अभी मेरी दो तीन लीडरों से बात हो रही है, वो कुछ ट्रेडिशनल बिजनेस की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने डिसीजन लेट कर दिया, लेट कर दिया। उस वक्त वो लीडर मुझे गलत बोल रहे थे। भाई यही है, मैं तो आपसे यही कहना चाहता हूँ, मैं आज इसलिए मतलब ये वीडियो बना रहा हूँ कि thank God परमात्मा मुझे इतनी जल्दी जनवरी 2021 में winfinith छोड़ने का डिसीजन आपने करवाया, जिसकी वजह से मैं बड़ी जल्दी रिकवरी करके, लॉसेज तो मेरा 30 लाख से ऊपर हो चुका है दोस्तों, वो तो कवर नहीं होगा, क्योंकि जहां मैं छोड़ के आया था, जब मैंने जुलाई 2020 को छोड़ी थी वेस्टीज, तब जो मेरे साथ वाले थे सवा लाख वाले, आज वो ढाई तीन लाख पे ले रहे हैं। वो लॉस तो मेरा हो गया और ये सारी उम्र रहेगा दोस्तों, ऐसे ही आपका भी लॉस होगा। जहां हो वहां मेहनत कर लो, ज़्यादा अच्छे रहोगे। Thank you, thank you so much दोस्तों।